Hello everyone, welcome to Princy Education channel. Friends, आज हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे class tenth R S Aggarwal की बुक से गाइस, न्यू एडिशन से चैप्टर ट्वेल्व एक्सरसाइज ट्वेल्व का question number twelve and thirteen. So बहुत ही इजी है एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग है। प्रीवियस क्वेश्चन सभी सॉल्व कर लिए है ना, नहीं किए सो इस वीडियो के एंड में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहाँ से T ratios of complementary angle class ten, उसमें सारी एक्सरसाइज के आपके सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं। सो यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, without using trigonometric table find the value of given expression. एक एक्सप्रेशन दिया हुआ है three cot thirty one degree, tan fifteen degree, cot twenty seven degree, tan seventy five degree, cot sixty degree and cot fifty nine degree. इसकी क्या वैल्यू फाइंड आउट, इसकी क्या करना है, वैल्यू फाइंड आउट करना है। सो आइए देखते हैं कैसे करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर एक आपको छोटी सी ट्रिक यूज़ करनी है। क्या ट्रिक यूज़ करनी है, हमें ऐसे एंगल देखने हैं, ऐसे दो एंगल देखने हैं, उनके पेयर बनाने हैं जिनका सम क्या हो, नाइन्टी डिग्री हो, राइट। सो हम थर्टी वन के साथ देखते हैं क्या इसका पेयर बनेगा, नाइन्टी डिग्री हो जाए, मीन्स थर्टी वन में क्या प्लस करें नाइन्टी डिग्री हो जाए, नो नो, ये कोट फिफ्टी नाइन, अगर थर्टी वन प्लस फिफ्टी नाइन करते हैं तो क्या हो जाएगा आपका नाइन्टी डिग्री। सेम फिफ्टीन के साथ हम लोग एंगल बनाते हैं यहाँ पर, जब हम फिफ्टीन डिग्री के साथ बनाएंगे तो देखते हैं इस फिफ्टीन ट्वेंटी सेवन नाइन्टी होता है, नहीं, फिफ्टीन सेवेंटी फाइव नाइन्टी होता है, यस, राइट। अब हम कोट ट्वेंटी सेवन यानी कि ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री एंगल का देखते हैं। ऑब्वियसली ये आपके ट्वेंटी सेवन और सिक्सटी थ्री क्या होता है, नाइन्टी डिग्री के इक्वल होते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे कि हमने स्टार्टिंग वाले क्वेश्चन में किया था, सेम वही कंसेप्ट फॉलो करेंगे। आप थ्री को तो एज it is लिख दीजिए, ठीक है, थ्री को हम एज it is लिख सकते हैं एंड इसे क्या लिख दीजिए, कोट थर्टी वन को क्या लिख सकते हैं गाइज, नाइन्टी माइनस फिफ्टी नाइन इस फॉर्म में लिख सकते हैं। थर्टी वन को नाइन्टी माइनस फिफ्टी नाइन के फॉर्म में लिख सकते हैं। Now same ten fifteen को क्या लिख सकते हैं, नाइन्टी माइनस सेवेंटी फाइव, ठीक है, जो हमने दूसरा एंगल हम बना रहे हैं ना उसके उसी के फॉर्म में लिख सकते हैं ना, नाइन्टी माइनस सेवेंटी फाइव के फॉर्म में लिख सकते हैं, इस फिफ्टीन को लिख सकते हैं। चलिए कोट ट्वेंटी सेवन को तो नाइन्टी माइनस सिक्सटी थ्री लिख सकते हैं, ninety minus sixty three, cot twenty seven degree को cot ninety minus sixty three लिख सकते हैं। ट्वेंटी सेवन की जगह हमने क्या लिख दिया, ninety minus sixty three, right. बाकी के एंगल आप एज it is लिख देंगे, tan seventy five degree, cot sixty three degree, cot fifty nine degree, right. So बाकी के एंगल हम लोगों ने ऐसे ही रखे। सो यहाँ पर हमने इन एंगल को क्या किया, चेंज कर लिया। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सी ट्रिक है गाइस, आपको फॉर्मूलेज मालूम है, ठीक है। कोट नाइन्टी माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, टेन थीटा के, and tan ninety minus theta किसके इक्वल होता है, कॉट थीटा के होता है, ठीक है। सो अब देखेंगे three cot ninety minus theta किसके इक्वल हो जाएगा आपका, टेन थीटा के। तो three into tan fifty nine degree. Now tan ninety minus theta cot theta, that means cot seventy five degree. Cot ninety minus theta किसके इक्वल हो जाएगा आपका, कोट नाइन्टी माइनस थीटा हमारा होता है टेन थीटा के, that means tan sixty three degree, right. And बाकी के एंगल्स आपके एज it is रहेंगे, tan seventy five degree, cot sixty three degree and cot fifty nine degree. अब हमने ये क्यों किया, ये इसलिए किया, अभी तक हमारे पास सिक्स एंगल थे, राइट। अब हमारा जो क्वेश्चन है वो थ्री एंगल्स में कन्वर्ट हो गया, मीन्स थ्री एंगल्स रह गए। देख रहे हैं ना, ये तीन angle fifty nine, fifty nine, seventy five, seventy five, sixty three और सिक्सटी थ्री, राइट। सो अब आगे का स्टेप कैसे करेंगे, अब भी आंसर नहीं आया। सो, आपको एक फॉर्मूला और मालूम है कि टेन थीटा t ratios में किसके इक्वल होता है आपका वन अपॉन कोट थीटा के, एंड कोट थीटा किसके इक्वल होता है वन अपॉन टेन थीटा के, राइट। सो हम यही फंक्शन अप्लाई करेंगे। Now three into tan fifty nine को गाइज क्या लिख लेंगे, one upon cot fifty nine degree. Cot seventy five को लिख लेंगे one upon tan seventy five degree, क्योंकि cot theta one upon tan theta के इक्वल होता है। Tan theta one upon cot sixty three degree and इनको एज it is ही हम लोग रखेंगे। आपने देखा इनमें हमने कोई चेंजेस शुरू से अब तक नहीं किए हैं, right. Now cot fifty nine degree, ठीक है। सो अब हम देखते हैं cot fifty nine and cot fifty nine cancel, one आ जाएगा, tan seventy five tan seventy five one आ जाएगा, cot sixty three cot sixty three one आ जाएगा। सो, यहाँ से आपका जो आंसर आता है, यानी कि थ्री इंटू वन सब में मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनल आंसर क्या आ जाएगा आपका, थ्री आ जाएगा। ये वन है वन है वन है, सब मल्टीप्लाई में है तो थ्री सब मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री ही आएगा। So this is your answer. So guys इस तरीके से ये आपका आंसर आ जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व ये हमारा कंप्लीटली सॉल्व हो जाता है। ये है इस क्वेश्चन को छोटी सी सॉल्व करने की ट्रिक। I hope आपको अच्छे समझ आ गया होगा। सो गाइज वीडियो लाइक कर दीजिएगा एंड कमेंट कर दीजिएगा यस में मुझे समझ आ गया, क्योंकि आपके कमेंट मोटिवेट करते हैं, यस आपको इजीली समझ आ रहा है। Okay so now next question solve कर लेते हैं। Now friends question number thirteen आप लोगों को दिया हुआ है two cos fifty eight degree upon sine thirty two degree minus root three cos thirty eight degree cosec fifty two degree upon tan fifteen degree tan sixty degree into tan seventy five degree, right. So हमें क्या करना है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को सॉल्व? फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों को क्या करना है, सेम चेक करना है कि किन्हीं भी दो एंगल का सम नाइन्टी डिग्री है कि नहीं। तो इन दोनों टर्म में चेक करेंगे और यहाँ पर दो दो के पेयर बनाएंगे। सो, यहाँ पर क्योंकि एक टर्म है fifty eight plus thirty two ninety degree होता है, यस होता है, तो हम इन दोनों में से किसी भी एक को कन्वर्ट कर सकते हैं। साइन नाइन्टी माइनस थीटा किसके इक्वल होता है, कोस थीटा के, and cos ninety minus theta किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के। एंड अपोजिट भी तो होगा, sine ninety minus theta cos theta के होता है, तो कॉस थीटा को कैसे कह सकते हैं हम, साइन नाइन्टी माइनस थीटा, ठीक है। सो वो बाद में देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसे क्या लिख सकते हैं guys, cos ninety minus thirty two degree, right. हमने फिफ्टी एट को क्या लिख लिया, ninety minus thirty two degree. Fifty eight की जगह पर नाइन्टी माइनस थर्टी टू लिख लिख सकते हैं ना, नाइन्टी में से थर्टी टू माइनस करेंगे तो फिफ्टी एट ही आएगा, upon sine thirty two degree, right. ये एज it is रहेगा, इसको हम एज it is रखते हैं क्योंकि हमें सेम एंगल बना के कट करनी है वैल्यू, माइनस रूट थ्री, ठीक है। जिन भी दो एंगल का सम नाइन्टी डिग्री हो जाता है उनमें से किसी भी एक एंगल को क्योंकि हम चेंज करते हैं, सो हम देखते हैं thirty eight and fifty two, इन दोनों का सम नाइन्टी डिग्री बन रहा है। यहाँ पर फिफ्टीन और सेवेंटी फाइव का सम नाइन्टी डिग्री बन रहा है, तो इन दोनों में से कोई एक एंगल चेंज कर लेते हैं एंड इन दोनों में से कोई एक एंगल हम लोग चेंज कर लेते हैं। सो कॉस थर्टी एट को लिख लेते हैं ninety minus fifty two degree into cosec fifty two degree, right, upon tan fifteen degree को लिख लेते हैं ninety minus seventy five degree into tan sixty degree into tan seventy five degree, right. कोई प्रॉब्लम गाइस नहीं ना, हमने सिर्फ थर्टी एट को नाइन्टी माइनस फिफ्टी टू लिख लिया, फिफ्टीन को नाइन्टी माइनस सेवेंटी फाइव लिख लिया, बाकी सब एज it is है, ठीक है। अब हमें मालूम है cos ninety minus thirty two, यानी कि यानी कि हम थर्टी टू को थीटा माने तो cos ninety minus theta किसके इक्वल होता है, साइन थीटा के। सो, यहाँ पर हम लिख सकते हैं sine theta it means sine thirty two degree upon sine thirty two degree, right, minus square root three cos ninety minus theta किसके इक्वल, साइन थीटा के, तो sine fifty two degree into cosec fifty two degree upon tan ninety minus theta किसके इक्वल होता है, टेन नाइन्टी माइनस थीटा हमारा इक्वल होता है कोट थीटा के, राइट। सो हम यहाँ पर लिख लेंगे इसको cot seventy five degree into tan sixty degree into tan seventy five degree, right. अब हमें क्या करना है, अब हमारा सेकंड स्टेप गाइस आ जाता है कि हमने यहाँ पे देखा साइन कोसेक है, cot seventy five tan seventy five है, इतना तो आपको क्लियर हो गया कि हमने क्या किया, जो हमारे ज़्यादा एंगल्स थे इनको क्या कर लिया हमने कम एंगल्स में कन्वर्ट कर लिया। मीन्स जैसे यहाँ पे थर्टी टू थर्टी टू, यहाँ पे fifty two fifty two, seventy five seventy five, तो हम देखेंगे कि हम इनको कैसे कट कर सकते हैं। अब आपको मालूम है साइन से साइन थर्टी टू से तो साइन थर्टी टू कैंसिल हो गया, वन आ गया यहाँ पर, राइट। Now sine fifty two है, कोसेक फिफ्टी टू है, साइन और कोसेक में कोई रिलेशन होता है? यस होता है। साइन थीटा किसके इक्वल होता है आपका, वन अपॉन कोसेक थीटा के इक्वल होता है, या फिर कह सकते हैं cosec theta one upon sine theta के इक्वल होता है। सो, यहाँ से तो आपकी वैल्यू टू आ गई, टू वन ज़ा टू माइनस Root three into sine theta को लिख लीजिए one upon cosec fifty two degree, या फिर आप साइन थीटा को रख रखे ऐसे ही कोसेक थीटा को लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा, कुछ भी लिख लीजिए, कोई रट्टाफिकेशन नहीं है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये as it is cosec fifty two degree upon tan और कोट में कोई रिलेशन होता है, यस, कोट थीटा किसके इक्वल होता है आपका वन अपॉन टेन थीटा के इक्वल होता है। तो यहाँ से हम कोट थीटा को लिख लेंगे या फिर टेन थीटा को भी लिख सकते हैं one upon cot theta, no problem. So one upon tan seventy five degree into tan sixty degree into tan seventy five degree, right. So यहाँ से हम देखते हैं कोसेक फिफ्टी टू डिग्री से ये कैंसिल हो गया, इससे ये कैंसिल हो गया, ठीक है। सो यहाँ से हमारी वैल्यू आ गई two minus square root three up into one upon tan sixty degree, right guys. अब आपका एक ही एंगल रह गया, तो वैसे तो आपको बोला है कि ट्रिग्नोमेट्री एंगल का यूज़ नहीं करना हमें, लेकिन टेन सिक्सटी डिग्री हमें यहाँ पर इसीलिए कंफ्यूज करने के लिए दिया है गाइस, यहाँ पर हमें ट्रिग्नोमेट्री टेबल से वैल्यू रखनी ही होगी। टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू क्या होती है, रूट थ्री होती है। That means two minus root three into यहाँ से one upon root three. Tan sixty degree की वैल्यू क्या होती है, वन अपॉन रूट थ्री होती है। So two minus root three into one upon root three, तो जब हम रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल करेंगे तो वन आ जाएगा। That means two minus one equals to one. तो यहाँ से इस एक्सप्रेशन का आंसर क्या आ जाएगा गाइज, आपका वन आ जाएगा and this is your answer, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि टेन सिक्सटी डिग्री आ गया तो अब हम कैसे सॉल्व करेंगे। इस टाइप से आपको स्टार्टिंग में भी एक क्वेश्चन दिया हुआ था, बट हमें यहाँ पर लास्टली हमने देखा पेयरिंग बनानी है तो हमने मैक्सिमम एंगल्स को कट किया है, लेकिन लास्ट में हम देख रहे हैं एक ही एंगल है, तो इसकी वैल्यू आप टेन सिक्सटी डिग्री की किससे पुट करेंगे, टेबल से पुट करेंगे एंड अपना आंसर फाइंड आउट कर लेंगे, ठीक है। सो ये आपका फाइनल आंसर आ गया वन। इस तरीके से ये आपका क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। I hope आपको समझ आ गया हो। Now next question guys हम लोग नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। सो वहां से आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अब इसमें आपको सारे सॉल्यूशंस अवेलेबल हैं, अपलोडेड हैं, वहाँ से आप देख सकते हैं। ओके, सो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है बिल्कुल भी, आप एग्जाम्पल्स में भी देख सकते हैं। लास्ट में हमने वैल्यू वही यूज़ की है टेबल से, ठीक है। तो ये बिल्कुल भी आपका रॉन्ग नहीं है, ये बिल्कुल आपका राइट है। इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व होगा। ओके, एंड अगर आपको समझ आ गया गाइस तो गाइस चैनल को लाइक करके, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड कमेंट करना मत भूलिएगा, यस मैम मुझे समझ आ गया। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।